बॉलिवोड एक्ट्रिस जागलीन फर्नेंडिस इस समय लगातार खबरों का हिस्सा बनी हुई है और उनके खबरों में आने की वजह सुन लोगों के कान भी खड़े हो गए हैं क्यूंकि उनका नाम किसी ऐसे शक्त से जुड़ रहा है जिसे सुनकर सभी के होश उड़ गए है दर असल एक्ट्रिस का नाम ठग सुकेश चंद्रशेखर के साथ जुड़ा था जिसे सुनने के बाद किसी को इस बात पर यकीन नहीं हुआ हाला कि एक्ट्रिस ने भी इस बात से इंकार कर दिया था कि वो सुकेश को डेट कर रही थी लेकिन उनकी वायरल तस्वीर को देखने के बाद लोग समझ नहीं पा रही हैं के इस पर क्या रियाक्शन दे आगे का वीडियो देखने से पहले अगर आपने हमारा चैनल एनन बॉलिवोर्ड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही कर लें इसके साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूले ताकि जब भी कोई नहीं आवीडियो आए तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले आपको बता दें सुकेश चंद्रशेखर पर 200 करोड की फिरौती का मामला भी चल रहा है वहीं जैकलीन का नाम उनके साथ जुड़ने पर लोग हैरान भी हो रही है साथी अक्ट्रस की सुकेश के साथ वाइरल तस्वीर ने सभी के होश उड़ा दिये हैं इनकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर चर्चा का विशय बनी हुई है कहा जा रहा है कि ये तस्वीर इसी साल अप्रेल से जून के बीच की है जब सुकेश चंद्रशेखर अंतरिम जमानत पर जेल से बाहर आया था और दोनों की चार बार चेननई में मुलाकात हुई वहीं प्रवर्तन निदेशालय का यहां तक कहना है कि सुकेश ने जैकलीन के आने चाने के लिए प्राइवेट जेट का भी इंतजाम किया था बता दें अक्ट्रेस से ईडी ने लगभक 7 घंटे तक 200 करोड की फिरौती के मामले को लेकर पुष्टाज भी की है सुकेश के साथ साथ उसकी पतनी मारिया पॉल पर भी फिरौती का मामला चल रहा है हाला कि इन सभी आरोपों के बाद जेकलीन के मैनेजर ने कहा है कि जेकलीन को ईडी ने गवाग के तौर पर बुलाया था और उन्होंने अपने बयान भी दर्ज करा दिये हैं जेकलीन की बात करें तो वो अपने सोशल मीडिया पर काफी आक्टिव रहती हैं फैंस उनके लुक को खूब पसंद करते हैं ऐसे में इस तस्वीर को देखने के बाद उनको बड़ा जट का लगा है आपको हमारे वीडियो कैसा लगा और आप कौन से टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले